नमस्ते भाइयों, Android Buddy में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लेकर आया हूँ Moto Edge 50 Fusion के लिए एक स्क्रीन प्रोटेक्टर। यहाँ पे जैसे कि आप लोग जानते हैं, फ़ोन के साथ कोई भी प्री अप्लाइड स्क्रीन प्रोटेक्टर नहीं रहता है, तो फ़ोन परचेस करने के इमीडिएट बाद आप लोगों को इसमें पहले प्रोटेक्टर लगाना चाहिए, उसके बाद फ़ोन को डेफिनेटली यूज़ करना चाहिए। मुझे पता है कि यहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन देखने को मिलता है, लेकिन मैंने अपने यूजेज में देखा है, चाहे गोरिल्ला ग्लास 5 हो या फिर गोरिल्ला ग्लास विक्टस हो, फ़ोन के अंदर नॉर्मल यूजेज में भी अगर आप बहुत संभाल के यूज़ करते हैं फिर भी माइनर स्क्रैचेस आ जाते हैं। हालांकि मैं सिर्फ इसको टेस्ट पर्पज़ के लिए यूज़ कर रहा था, इसलिए यहाँ पे स्क्रैचेस तो अभी तक देखने को नहीं मिला है, लेकिन मैंने दूसरे फ़ोन्स के साथ में देखा है, जो फ़ोन्स मैं पर्सनली यूज़ करता हूँ वहाँ पे गोरिल्ला ग्लास 5 हो, 3 हो, कोई भी ग्लास का प्रोटेक्शन हो, यहाँ पे स्क्रैचेस जो माइनर एकदम हेयरलाइन स्क्रैचेस होते हैं वो आ ही जाते हैं। तो उनसे प्रोटेक्ट करने के लिए अपने फ़ोन के ऊपर प्रोटेक्टर डेफिनेटली आप लोग लगाए। और यहाँ पे क्योंकि ये कर्व डिस्प्ले है तो डेफिनेटली आप लोगों को प्रोटेक्टर मिलने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होगा। और मैं पर्सनली ये जो कर्व डिस्प्ले के लिए यूवी प्रोटेक्टर आता है उनको पसंद नहीं करता हूँ, क्योंकि उनमें जो ग्लू यूज़ होता है वो ग्लू अगर आपके फ़ोन के किसी भी पोर्ट के अंदर चला जाता है तो वो फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है और उसके वजह से बाद में आपको वारंटी भी नहीं मिलेगा। तो इसलिए मैं खुद प्लास्टिक मेम्ब्रेन वाला जो प्रोटेक्टर होता है उनको यूज़ करता हूँ। इनमें क्या होता है, इनमें स्क्रैचेस जल्दी से नहीं आते, नॉर्मल प्लास्टिक प्रोटेक्टर जैसे नहीं होता है, ईजिली स्क्रैचेस नहीं आते, और स्क्रैचेस आ भी जाते हैं तो इन फ्यूचर में स्क्रैचेस कहीं ना कहीं गायब सा हो जाता है, तो उतना ख़राब नहीं दिखता है। लॉन्ग टर्म के लिए आप लोग यूज़ कर सकते हैं। मैं अपने लावा अग्नि 2 के लिए गैजेट सील्स का ये मेम्ब्रेन प्रोटेक्टर यूज़ करता हूँ और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्क्रैचेस बिल्कुल भी नहीं है। इसको मैं बहुत दिन से यूज़ कर रहा हूँ, तो इन प्रोटेक्टर का आप लोग यूज़ कर सकते हैं। ये नॉर्मल प्रोटेक्टर जैसा नहीं होता है, तो इसको लॉन्ग टर्म में आप लोग चला सकते हैं। और यहाँ पे जो प्रोटेक्टर ऑर्डर किया है मैंने अमेजोन से ऑर्डर किया है, और यहाँ पे जो प्रोटेक्टर आया है मेरे पास देख सकते हैं Moto Edge 50 Pro के लिए है। Moto Edge 50 Pro और फ्यूजन का दोनों का स्क्रीन साइज बिल्कुल सेम है, तो दोनों का प्रोटेक्टर आप लोग लगा सकते हो। यहाँ पे फ्यूजन के लिए भी अभी आ गया है प्रोटेक्टर्स, तो मैं उनका भी लिंक डाल दूंगा, डायरेक्टली आप लोग उनको भी परचेज कर सकते हैं। दोनों का ही सिमिलर है, तो दोनों में से कोई भी आप चूज कर सकते हैं। यहाँ पे इसका प्राइस मुझे पड़ा है टू नाइन्टी नाइन रुपीज़, तो काफ़ी अफोर्डेबल भी है, बहुत ज़्यादा महंगा नहीं है। मार्केट पे आप लोगों को इस तरह का प्रोटेक्टर ईजिली देखने को नहीं मिलेगा, तो मैं सजेस्ट करूँगा अगर आप लोगों को नहीं मिलता है तो आप लोग ऑनलाइन से जो मैं लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ वहाँ से परचेस कर सकते हैं, Flipkart या अमेजोन से। तो चलिए ज़्यादा देरी ना करके इसको एप्लीकेशन स्टार्ट करते हैं। बॉक्स के अंदर देख लीजिए क्या क्या चीज़ आया है। यहाँ पे जो प्रोटेक्टर है उसको अप्लाई करने के लिए एक स्क्वीजी आया है, क्लीनिंग स्वैब्स आया है ड्राई और वेट वाला, और उसके बाद यहाँ पे प्रोटेक्टर है। देख सकते हैं यहाँ पे लिखा गया है अनब्रेकेबल मेम्ब्रेन, तो कुछ इस तरह का है। यहाँ पे देख सकते हैं नंबरिंग किया गया है 1 2 3 4 करके यहाँ पे दिया गया है। ये 1 2 3 4 करके आप लोगों को निकालना है और उसको धीरे धीरे अप्लाई करना है। ये एप्लीकेशन प्रोसेस को जो है और इजी बना देता है।
तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन। सबसे पहले यहाँ पे क्लीनिंग कर लेते हैं। अभी यहाँ पे सबसे पहले नंबर वन को निकालते हैं हम लोग। उसके बाद यहाँ से बबल्स जो है हमें निकाल देना है। एक चीज़ है, अप्लाई करते टाइम आप लोगों को लग सकता है कि यहाँ पे साइड पे अप्लाई नहीं हो रहा है, साइड पे प्रोटेक्टर जो है चिपक नहीं रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। जब ये प्रोटेक्टर पूरा अप्लाई हो जाएगा तब ये चीज़ जो है पूरा ठीक हो जाएगा। यहाँ पे अभी दो को निकालना है हमें। इसके बाद ऊपर का एक और पतला सा प्रोटेक्टर आप लोगों को मिलेगा। दो तीन के बाद भी एक प्रोटेक्टर पतला सा हल्का सा मिलेगा, इसको आप लोगों को निकालना है। लेकिन उससे पहले ये जो बबल्स है, इन बबल्स को थोड़ा सा हटा देना है आप लोगों को, क्योंकि इसके ऊपर आप जितना प्रेशर अप्लाई करेंगे तो आपको स्क्रैचेस जो आएगा तो ऊपर के लेयर में आएगा, लेकिन ये जो नीचे का लेयर रहेगा उसमें कोई भी स्क्रैचेस वगैरह नहीं आएगा। तो इसलिए आप लोगों को पहले ही ये बबल्स को निकाल देना है। और छोटे मोटे बबल्स या स्मजेस अगर रह भी जाते हैं तो वो दो तीन चार घंटे के बाद अपने आप से निकल जाएंगे, या बबल्स भी जो है वो निकल जाएंगे अपने आप से। तो देखिए एप्लीकेशन प्रोसेस कंप्लीट हो गया है। हालांकि मैं थोड़ा कैमरे के अंदर बनाने के लिए यहाँ पे बबल्स जो है थोड़े बहुत रह गए हैं, मैं इनको निकाल के आप लोगों को फिर से दिखाता हूँ। आप ये जो पतला सा ट्रांसपेरेंट जो पार्ट है इसको भी यूज़ कर सकते हैं। इसको ऊपर में लगा के आप लोग बबल्स को इसके ऊपर प्रेशर डाल के निकाल सकते हो, ताकि आपका जो मेन जो प्रोटेक्टर है वो उसके अंदर में कोई स्क्रैचेस ना पड़े। देख सकते हैं धीरे धीरे सारे बबल्स निकल जा रहे हैं। इन प्रोटेक्टर का यही एक प्रॉब्लम है कि इनमें बबल्स पहले आ जाते हैं। जो फर्स्ट टाइम जो एप्लीकेशन होता है उसके बाद थोड़ा अच्छा नहीं लगता है, लेकिन जब ये तीन चार घंटे बाद निकल जाते हैं तो उसके बाद ये बिल्कुल खूबसूरत लगता है और स्मूथ लगता है एकदम स्क्रीन। स्क्रीन के अंदर कहीं भी कोई भी बबल्स, स्मजेस कुछ भी नहीं आता है और वो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। तो देख सकते हैं मेरे से जितना हो पाया मैंने किया है। देख सकते हैं बहुत ही पतला स्क्रीन प्रोटेक्टर है, आप लोग देख सकते हैं कैमरे के आसपास यहाँ पे दिख रहा है। और हालांकि इसके अंदर बहुत सारे बबल्स और स्मजेस अभी भी है, लेकिन ये तीन से चार घंटे के बाद निकल जाएंगे और उसके बाद मैं आप लोगों को रिजल्ट दिखाता हूँ। तो भाई ये screen guard अप्लाई करने के बाद तीन घंटे से थोड़ा ज़्यादा टाइम हो गया है। मैंने सिर्फ फ़ोन को रख दिया था, बबल्स मैंने निकालने की कोशिश किया था लेकिन कुछ नहीं हो रहा था। मैंने सिर्फ इसको छोड़ दिया था और सारे बबल्स और स्मजेस जो थे ऑटोमेटिकली निकल गए थे, ऑटोमेटिकली निकल गए हैं। आप लोगों ने देखा था इससे पहले जब मैंने अप्लाई किया था उसके बाद कितना सारा स्मजेस या बबल्स था। मैंने सोचा कि शायद screen guard ख़राब हो गया है, लेकिन ऐसे ही आप लोगों को रख देना है। नॉर्मली जैसा अप्लाई करते हैं वैसा अप्लाई कर देना है। थोड़ा बहुत स्मजेस और बबल्स रह जाएंगे लेकिन उनको आप लोगों को फोर्सफुली नहीं निकालना है, वो ऑटोमेटिकली निकल जाएंगे। देख सकते हैं बिल्कुल क्लीन हो गया है। और आप लोग शायद सोच सकते होंगे कि यहाँ पे कोई भी screen guard अप्लाइड नहीं है। मैं आप लोगों को क्लोज जाके दिखाता हूँ तब आप समझेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कैमरे कटआउट के आसपास आप लोग ईजिली नोटिस कर पाएंगे कि यहाँ पे screen guard अप्लाई हुआ है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे कवर लगा दिया हूँ, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं कवर लगाने के बाद भी देख सकते हैं ऊपर का पोर्शन यहाँ पे थोड़ा सा खाली है, जिसकी वजह से कवर अप्लाई करने के बाद भी आपका कोई दिक्कत नहीं आएगा। कवर के साथ भी आप लोग इजीली अप्लाई कर सकते हैं। साइड के कर्व पोर्शंस में भी आप लोग देख सकते हैं प्रोटेक्टर अप्लाई हो गया है, थोड़ा सा पोर्शन यहाँ पे खाली है ताकि आप लोग साइड से भी कवर अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे साइड से भी निकलेगा नहीं आपका। इस साइड में भी देखेंगे सेम थोड़ा सा खाली है और नीचे के पोर्शन में देखेंगे तो नीचे के पोर्शन में भी आप लोगों को खाली देखने को मिलेगा। तो आप लोग कवर के साथ अगर यूज़ करना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होगा। और फिंगरप्रिंट सेंसर को आप लोग आराम से यूज़ कर सकते हैं। मैंने दोबारा इसमें फिंगरप्रिंट सेंसर सेट नहीं किया है, जो मैंने पहले विदाउट screen protector सेट किया था उसी से काम चल रहा है। तो कमाल का screen guard लगा। टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ के प्राइस पॉइंट के हिसाब से मुझे तो काफ़ी अच्छा लगा और I guess आप लोगों को भी अच्छा लगा होगा। जो लोग भी मेरे तरह यहाँ पे यूवी टेम्पर्ड ग्लास पसंद नहीं करते उन लोगों के लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है। आप लोग एज फिफ्टी प्रो का भी परचेस कर सकते हैं, क्योंकि मैंने एज फिफ्टी प्रो का ही परचेस किया था, क्योंकि इनिशियली जो था एज फिफ्टी fusion के लिए अवेलेबल नहीं था और एज फिफ्टी प्रो का भी आपका एज फिफ्टी fusion के अंदर आ जाएगा। मैं वैसे एज फिफ्टी fusion का भी डाल दूंगा, उसको भी आप लोग परचेस कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक करना ना भूले, साथ ही में शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। मैं मिलता हूँ आप लोगों से अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय और आपका दिन शुभ हो।